दोस्तों नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Desi Bharat के इस महामंच पर। इस समय भोजपुरी सिनेमा के बॉक्स ऑफिस पर एक इतनी बड़ी लेवल की फिल्म रिलीज हुई कि अभी तक साफ-साफ बहुत ही शानदार प्रदर्शन कर रही है। मैं यहां बात कर रहा हूं मेरा भारत महान फिल्म की, जिसमें महानायक रवि किशन जी हैं, साथ ही साथ रिकॉर्ड मशीन सुपरस्टार PawanSingh साहब हैं, अंजना सिंह हैं और एक चेहरा इस फिल्म का ऐसा भी है जो भोजपुरी सिनेमा से नहीं है बल्कि टीवी इंडस्ट्री से है, लेकिन बहुत ही खूबसूरत चेहरा है, नाम है GarimaParihar। अगर आपने मेरा भारत महान फिल्म देख ली है तो उसमें Pawan Singh जी के साथ रोमांस करते हुए नजर आ रही हैं GarimaParihar। इस फिल्म के साथ साथ GarimaParihar चर्चा का विषय तो हुई ही, लेकिन इसके अलावा अपनी खूबसूरत तस्वीरों के चलते, अपने खूबसूरत रील्स और वीडियोस के चलते फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, ट्विटर पर, हर किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर छाई होती हैं। इस समय GarimaParihar अपने गांव में हैं और गांव से सूट सलवार पहने हुए की कुछ तस्वीरें शेयर की हैं जो न केवल तेजी से वायरल हो रहा है बल्कि बहुत सारे ढेरों कमेंट लिखे जा रहे हैं। सोचा आप तक पहुंचा दें तस्वीरों को। बगल वाले विंडो में आप देख पा रहे हैं कि कितनी खूबसूरत लग रही है GarimaParihar। जी हाँ, डिजाइन, डिजाइन नीला सूट, गले में पेडेंट और चेहरे पर स्माइल उनकी खूबसूरती बयां कर रही है। GarimaParihar हैं ये दोस्तों। तस्वीरें अभिनेत्री ने होम टाउन से शेयर की हैं। आपको बता दें गरिमा राजस्थान के सिरोही से ताल्लुक रखती हैं। रॉयल ब्लू कलर के लहंगे चोली पर इन्होंने ट्रांसपेरेंट श्रम पहना है। उनके गेटअप को देसी विथ मॉडर्न के कॉम्बिनेशन में पेश किया जा रहा है। GarimaParihar की तस्वीर आप देख रहे हैं। धारावाहिक लाल इश्क में काम कर चुकी अभिनेत्री इस पोज में काफी अट्रैक्टिव दिख रही हैं। गरिमा को 2015 में आए स्टार प्लस के धारावाहिक मेरे अंगने में के लिए जाना जाता है। एक्ट्रेस हाल ही में Pawan Singh के साथ बिंदिया लीलारे के ससुरा में मर्द के दर्द हो में नजर आ चुकी हैं गाने में भी। और इस तरीके से GarimaParihar की ये तस्वीरें आप देख रहे हैं Desi Bharat पर, हॉट तस्वीरें देख रहे हैं Desi Bharat पर। GarimaParihar इस समय बहुत ही तेजी से दोस्तों वायरल हो रही हैं। Pawan Singh साहब के साथ में इनकी जोड़ी बहुत ज़्यादा मेरे भारत महान फिल्म में पसंद की गई, इनकी एक्टिंग का भी बहुत ज़्यादा तारीफ हुआ। लेकिन खबर अब यह है कि GarimaParihar किसी भोजपुरी फिल्म में काम नहीं करेंगी। जी हाँ, उन्होंने बहुत प्रेशर में आकर मेरा भारत महान में काम किया। देवेंद्र तिवारी जो फिल्म के डायरेक्टर हैं, उनके कहने पर GarimaParihar ने मेरा भारत महान फिल्म में काम किया। लेकिन उसके बाद से भोजपुरी से कई ऑफर गए हैं, लेकिन वो सभी को ना कह रही हैं और कहती हैं कि भोजपुरी नहीं करनी है।
वजह क्या है? क्या उनके पास टीवी और बॉलीवुड के बहुत सारे काम हैं या भोजपुरी से कहीं ना कहीं कोई दिक्कत हुई है GarimaParihar को? लेकिन GarimaParihar ने फैसला लिया है कि वो भोजपुरी सिनेमा में वापस नहीं आएंगी, जबकि कई भोजपुरी फिल्मों के ऑफर उनके पास पहुंचे हैं। आखिर वजह क्या है, जल्द से जल्द पता लगाने की कोशिश करेंगे। लेकिन GarimaParihar की खूबसूरती, PawanSingh साहब के सा-, साहब के साथ उनकी केमिस्ट्री आपको लगी कैसे, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और इस तरह की खबरों के लिए आप बने रहें Desi Bharat के साथ। नमस्कार।